आज MCDK हाउस में भारतिय जंता पार्टी ने अपनी गुंडा गर्दी का अपनी लफंगई का एक और प्रमाण पूरे देश के सामने रखा है Standing Committee का चुनाव चल रहा था Standing Committee का चुनाव और उसकी वोटिंग पीस्फुली हुई Standing Committee के चुनाव की counting पीस्फुली हुई लेकिन जैसे ही भारतिय जंता पार्टी को लगा कि वो Standing Committee का चुनाव हार रहे हैं उन्होंने हमारी मेयर पर एक महिला मेयर पर स्टेज पर चड़कर बुरी तरहां से हमला किया मेयर को अपनी जान बचाने के लिए शेली अबरोई जी यूनिफाइड MCD की दिल्ली की पहली मेयर एक महिला उनको अपनी जान बचा कर हाउस से भागना पड़ा हाउस से वो बाहर गई हाउस के बाहर भी भातिय जंता पार्टी के पार्शदों ने पुरुष पार्शदों ने उन पर फिजिकली असॉल्ट किया उन पर फिजिकली हमला किया यह क्या गुंडा कर दिये भातिय जंता पार्टी की जब चुनाव हार गए हो तो अपनी हार को मानो काउंटिंग के समय जब तुम्हें समझ में आ गया कि तुम एक वोट से हारने वाले हो तो आपने मार पिटाई शुरू कर दी आपने महिला मेयर पे हमला शुरू कर दिया पुरुष काउंसलोरों ने स्टेज पर जाकर दिल्ली की पहली महिला मेयर डॉक्टर शेली ऑबरोय पे हमला किया है भारतिय जंता पार्टी की ये गुंडा गरदी देखकर पुरा देश शर्मसार है आज पुरा देश देख रहा है कि किस तरहां से भारतिय जंता पार्टी जब चुनाव हार जाती है तो पहले ठीक से इलेक्शन मेयर का नहीं होने देती है डेपिडी मेयर का नहीं होती है इल्लीगल तरीके से एल्लर में अपॉइंट करती है उन से इल्लीगल तरीके से वोट करवाने की कोशिश करती है सुप्रीम कोट के आदेश से जाकर हम चुनाव करवाते है चुनाव उनके तरीके से नहीं होता तो कल की चुनाव में बैलिट बॉक्स चोरी करके चले गए बैलिट पेपर फाद दिये आज हमने उनकी सारी टर्म्स और कंडिशन्स को एकसेप्ट करते हुए एक से चुनाव करवाया फिर से चुनाव करवाया मेयर ने उनकी सारी कंडिशन्स एकसेप्ट करी कि फोन भी अलाउड नहीं है उसके बाद जब टाउंटिंग में उनको समझ में आता है कि वो चुनाव हार रहे हैं वो मेयर पे हमला कर देंगे ये कैसी गुन्डगर्दी है क्या भारतिय जणता पार्टी जनादेश को इस्विकार नहीं कर सकती है दिल्ली की जनता नहाम आद्मी पार्टी को चुनके भेजा है भारतिय जनता पार्टी वालों अपनी गुन्ड़गर्दी बंद करो लोग तंतर का सम्मान करो दिल्ली की जनता के जनादेश का सम्मान करो सम्विधान का सम्मान करो ऐसी बूत कैप्चिरिंग तो 30-30 साल पहले बिहार में नहीं होती थी जो आज पूरे देश के सामने कैमरास के सामने देश की राजधानी में भार्तिय जन्ता पार्टी के पारशद कर रहे है मेरी भार्तिय जन्ता पार्टी से हाथ जोड के अपील है दिल्ली के जन्ता के जनादेश को स्विकार करिए गुंडा गर्दी बंद करिए और महिला मेयर पे जो हमला करते हैं उसको बंद करिए महिला मेयर पे जो हमला हुआ है उस पे हम पूरी कानूनी कारवाही करेंगे भारतीय जनता पार्टी के जो पारशद हैं जिन्होंने महिला मेयर पे हांस के अंदर और हांस के बाहर हमला किया है उनको हम जेल भेजें जब एक वोट इन्वैलिड पाया गया अगर आब mcd का थेखिए वोट को अगर किसी वोट का इन्वैलिड होने का डाउट है तो प्रिजाइडिंग आफिसर का डिसिजन होता है कि वोट वैलिड है कि हे इन्वैलिड मेयर ने एग वोट की इन्व légड घोशिद किया झाल झाल